कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस Youtube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर कुछ न्यूज़ अपडेट है क्रिप्टो करेंसी के लिए, वो देखने वाले हैं, प्लस बिटकॉइन और अदर जो Alt Coin है उसके बारे में बात करेंगे। पहली न्यूज़ आती है एक्स की तरफ से, मतलब कि पहले इसका नेम ट्विटर था, एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। उसके सीईओ ने कंफर्म किया है कि हम एक ऐसा फीचर लाएंगे उससे डिजिटल पेमेंट है वो ट्विटर की मदद से हो सकता है। अब इसके लिए फ़ायदा हमारे लिए ये है कि डिजिटल पेमेंट के लिए एलोन मस्क का ट्विटर है वो क्या ला सकते हैं, तो वो चाहते हैं क्रिप्टो को, काफ़ी ज़्यादा क्रिप्टो को सपोर्ट करते, तो इसके अंदर पेमेंट के ऑप्शन में बिटकॉइन का नेम भी हो सकता है, डोज कॉइन का नेम भी हो सकता है, ईथर का भी नेम हो सकता है, या तो ये तीनों के तीन या तो उससे ज़्यादा नेम हो सकता है। बट क्रिप्टो में हाई पॉसिबिलिटी है कि डिजिटल पेमेंट फीचर के लिए क्रिप्टो करेंसी का यहाँ पर यूज़ किया जाए ट्विटर के लिए, और वो न्यूज़ की वजह से डोज, बिटकॉइन और दूसरे कॉइन के अंदर कुछ इम्पैक्ट, पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें देखने को मिल सकता है। दूसरी न्यूज़ के बारे में बात करें तो एनएफटी मार्केट प्लेस, कुछ रिपोर्ट के अनुसार जो अभी एनएफटी मार्केट है, टोटल एनएफटी मार्केट में से 95% जो एनएफटी मार्केट है वो बेकार है, क्योंकि पहले कुछ प्राइस और था और आज प्राइस काफ़ी डाउन है। और एनएफटी ऐसी चीज़ है कि वो क्रिप्टो जो कॉइन्स टोकन ट्रेड होते हैं उसी तरीके से नहीं होता है। सामने जब कोई खरीदने वाला मिलेगा तब जाके आपका एनएफटी सेल होगा। तो एनएफटी लेना हाई रिस्की है। एनएफटी के अंदर ज़्यादातर मैक्सिमम टाइम पैसा है वो लूज होता है, फोमो में चल जाता है। देखिए फोमो, फोमो में काफ़ी एनएफटी के प्राइस ऊपर गए थे, काफ़ी सारे लोगों ने प्रॉफिट भी कमाया होगा। बट एनएफटी मेरे हिसाब से मैं ज़रा सा भी रिकमेंड नहीं करता हूँ कि एनएफटी होल्ड करने चाहिए। एनएफटी हाई रिस्क ही है, का पूरा फंड भी लूज हो सकता है। काफ़ी सारे एनएफटी के प्राइस एक एक ईथर, पाँच पाँच ईथर चलता था, आज 0.1 सेंट भी नहीं मिल रहा है। तो क्या हुआ, बहुत ड्रॉप हो गया, बड़ा बड़ा नुकसान हो गया। आप देखिए 95% जो एनएफटी मार्केट है वो अब बेकार है। नेक्स्ट बात करेंगे तो Binance, Binance के अंदर काफ़ी टाइम से प्रॉब्लम चल रहा है SEC की तरफ से, मतलब कि लॉ सूट हुआ था, उसके बाद Binance के लिए कुछ न कुछ नया नया न्यूज़ आ रहा है। SEC ने Binance के अगेंस्ट लॉ सूट किया था कि जो Binance USA वो अनरजिस्टर्ड ब्रोकर के रूप में काम कर रहा है। स्टेकिंग का भी नेम लिया गया था कि स्टेकिंग रिवार्ड ज़्यादा है, वो हमारे कानून का उल्लंघन करता है। काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर उसने उसके अगेंस्ट लॉ सूट कर दिया। अब फिलहाल Binance जो कंपनी है और उसके मालिक सीजी का एक कहना है कोर्ट को कि ये जो हमारे सामने लॉ सूट हुआ है वो डिसमिस होना चाहिए, डिसमिस करने के लिए अपील किया है।
कि हमारी यहाँ पर कोई गलती नहीं है, इसको डिसमिस किया जाए। तो देखते हैं अब कोर्ट का क्या फैसला आता है, क्या है लॉ सूट ऐसे ही रहता है या तो क्या है डिसमिस होता है। अगर डिसमिस होता है तो पॉजिटिव होगा, बिटकॉइन को तुरंत इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, तो उसके ऊपर थोड़ा सा हम नज़र रख सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे फौजी फाइनेंस, एक क्रॉस चेन है। क्रॉस चेन आप जानते हैं फौजी फाइनेंस लास्ट ढाई साल से अच्छे से काम कर रहा था, इथेरियम के बेस के ऊपर बिल्ड हुआ था और अभी इसका कहना है कि कुछ रीज़न है हम इसको बंद करने वाले, मतलब ये जो कंपनी है बंद होने वाला है अब, कुछ रीज़न है, मतलब कि गवर्नमेंट का प्रेशर हो सकता है। अगर आप फौजी फाइनेंस का यूज़ करते हो, आपने कहीं स्टेकिंग किया या तो लिक्विडिटी वगैरह ऐड किया है, तो यहाँ से आप लिक्विडिटी वगैरह रिमूव कर सकते हो, अपना फंड को विड्रॉ कर सकते हैं फौजी फाइनेंस का कोई यूज़ करते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट का प्रेशर है, काफ़ी छोटे मोटे फॉर्म तो ऐसे ही बंद हो रहे हैं, कुछ प्रोजेक्ट है बंद हो रहे हैं, सामने से बता रहे हैं कि कुछ रीज़न है हम बंद कर रहे हैं। नेक्स्ट बात करेंगे क्रिप्टो जॉब, जो कि 2021 एंड 22 की बात करेंगे तो क्रिप्टो में काफ़ी सारे जॉब थे। कंपेयर टू 2021 एंड 22, अभी 2023 के अंदर 64.20% जो जॉब की पोस्टिंग है क्रिप्टो के अंदर ड्रॉप हुई है, क्योंकि मार्केट भी ख़राब तो जॉब कैसे मिलेगा, वहाँ पे एक्सचेंज चलाने के भी वादे हैं, मतलब कि वहाँ पर उतना फंड नहीं आ रहा है कि यहाँ पर जो लोग काम कर रहे हैं जिसको जॉब है उसको सैलरी भी दिया जाए, तो 64% जो जॉब है ड्रॉप है। अब ये सभी चीज़ें इतनी सारी नेगेटिव मंदी के कारण ही ये सभी चीज़ें हमारे सामने देखने को मिल रही है और यही एक टाइमिंग होता है, राइट टाइम टू अपॉर्चुनिटी, मतलब कि कुछ रिस्क होता है क्रिप्टो मार्केट अभी तो अनरेगुलेट है, रिस्क होता है, बट यहाँ पे जो बंदा पैसा कमाता है कंपेयर टू और 99% लोग आने वाले हैं।
प्ले हो रही है।
अभी तो एक परसेंट ही लोग क्रिप्टो में ऐसा समझिएगा, अगर मार्केट प्रीवियस जो चला था उसी तरीके से चलता है तो अभी जो लोग हैं वो एक परसेंट है, 99% लोग और आने वाले हैं तब जाके हंड्रेड एक्स होता है। तो अभी एक परसेंट लोग जो खरीदते हैं वो कंपेयर टू नए 99% लोग आएंगे उससे ज़्यादा कमाते हैं, उससे 10 गुना ज़्यादा प्रॉफिट बनाते हैं, उसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी। बाकी आप समझदार है, समझ सकते हैं कि मेरा कहने का मतलब क्या है। ये चीज़ें ऐसी ऐसी प्ले हो रही हैं, प्रीवियस भी ऐसी ऐसी चीज़ें प्ले हुई है, तो भी again to again bull market देखने को मिला है। और अभी कुछ लोगों का कहना है कि आखिरी बुल मार्केट है। हमने भी आज से 3-4 महीने पहले एक वीडियो डाला था कि एक आखिरी बुल मार्केट है और सबसे बड़ा बुल मार्केट ही होगा। क्यों? वीडियो लाएंगे उसका, दोबारा लाएंगे। नेक्स्ट बात करने वाले हैं क्रिप्टो स्कैम्स। इंडिया के अंदर, गुड़गांव के अंदर एक सरकारी जो अधिकारी था उसके साथ 40 लाख रुपए का क्रिप्टो करेंसी फ्रॉड हुआ है। अब यहाँ पर क्रिप्टो की गलती नहीं है, ये पूरा मैंने केस पढ़ा, क्रिप्टो का तो यहाँ पर नेम डाला है क्योंकि क्रिप्टो के नेम से स्कैम किया गया है, क्रिप्टो ने स्कैम नहीं किया है, क्रिप्टो के नेम पे स्कैम किया गया है। अब कैसे हुआ है, अब यहाँ पर ये सर जी ने कोई टेलीग्राम के अंदर मैसेज देखा, टेलीग्राम के अंदर मैसेज आया, ऐसे फिशिंग वेबसाइट आती है कि वहाँ पर हम क्लिक करें, फिर कहते हैं कि आप इतना इन्वेस्ट करो, इतना इन्वेस्ट करो। तो फिशिंग वेबसाइट के ऊपर उसने क्लिक मारा और यहाँ पर वहाँ पर ये लिखा होगा कि आप सौ रुपये डालो तुरंत डेढ़ सौ बन जाएगा। आपको सौ रुपये का ईथर लेना है या तो बिटकॉइन लेना है, ऐसा कुछ बातें की होंगी, या तो क्रिप्टो का नेम लिया होगा स्कैमर्स ने। अभी ज़्यादातर लोग क्रिप्टो का नेम का यूज़ करते हैं। तो सर जी ने क्या किया, पहले तो हज़ार रुपये डाला, हज़ार रुपये डाला, पंद्रह सौ बन गया और विड्रॉ भी कर लिया। डाला क्या, रुपये, रुपये डाला, रुपीस, हज़ार रुपये डाला, पंद्रह सौ हो गया, विड्रॉ हो गया। सर जी को मज़ा आया कि बढ़िया प्रॉफिट है, तुरंत पंद्रह सौ बन रहा है। लालच में आके ज़्यादा पैसा डाल दिया, तकरीबन चालीस लाख रुपए, और फिर विड्रॉ नहीं मिला। अब यहाँ पर ना तो बिटकॉइन लिया है ना ईथर लिया है। अगर बिटकॉइन रुक जाता या तो भाग जाता, ईथर रुक जाता या तो भाग जाता, तो कहते हैं कि क्रिप्टो करेंसी स्कैम है। अब क्रिप्टो करेंसी के अंदर फ्रॉड हुआ है, क्रिप्टो का नेम यूज़ करके फ्रॉड किया गया है। यहाँ से बिटकॉइन या तो ईथर या तो अदर कोई कॉइन ने ऐसे फ्रॉड नहीं किया है, जो कि जेन्युइन क्रिप्टो करेंसी है। अब बात करें बिटकॉइन के बारे में, तो बिटकॉइन का प्राइस 26,646 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। कल के दिन देखा कि एक हमें ड्रॉप देखने को मिला 26,350 के आसपास। कल वीडियो भी बनाई हुई थी, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं कि बिटकॉइन अगर 26, 500, 600, 700 के ऊपर सस्टेन करता है तो मार्केट अगेन एक ट्राई करेगा। तो अभी ये सस्टेन कर पा रहा है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर ट्रेड बिल्ड कर सकते हो एक एसएल के साथ। एसएल इससे नीचे लगाने हैं और बस वही वाला एनालिसिस है, कुछ नया नहीं है। मार्केट में वॉल्यूम की अभी कमी है, अभी इन दिनों के अंदर बड़े बड़े मूव की बात हम नहीं कर सकते हैं। आ सकता है मूवमेंट एक हज़ार पंद्रह सौ डॉलर का, बट बहुत बड़ा मूवमेंट अभी देखने को नहीं मिल रहा है। और अभी ये जो टाइमिंग चल रहा है वो एसआईपी करने का, चाहे बिटकॉइन में कर रहे, ईथर में कर रहे, या तो कोई आपका फेवरेट क्रिप्टो टोकन्स में कर रहे, वो टाइमिंग है। अब शॉर्ट टर्म बिटकॉइन में देखें तो बस छब्बीस हज़ार चार सौ पाँच सौ से ऊपर बिटकॉइन है वो प्राइस को होल्ड करना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ ओल्ट कॉइन के बारे में बात करें तो ओल्ट कॉइन के लिए यहाँ पर अभी तो देखें तो टोटल जो ग्लोबली क्रिप्टो मार्केट कैप है वो 1.06 ट्रिलियन डॉलर और 0.02% डिक्रीज हुआ है, मतलब कि बड़ा कोई मूवमेंट नहीं है। पहले के दिनों की बात करें तो एक एक दिन में 25-24% का भी मूवमेंट टोटल मार्केट कैप के अंदर आता था, तो वो दिन आएंगे, मे बी टाइमिंग लगेगा। नेक्स्ट यहाँ पर ईथर 1600 डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है, बीएनबी 211, जो कि बीएनबी आप धीरे धीरे एसआईपी कर सकते हैं। बीएनबी एक डिस्काउंट के अंदर अभी देखने को मिल रहा है, जो कि आ, कुछ क्वांटिटी है हम ऐड कर सकते हैं। 211 में लिया, थोड़ा फंड 190 180 के लिए भी रखना है। रिपल आधा डॉलर आ गया, जो कि रिपल केस विन किया है। और फोमो भी था, एक डॉलर गया था तो वहाँ लोग बात करना स्टार्ट किए कि 50 चला जाएगा, अब आधा आया है तो कोई कुछ नहीं। तो इस रिपल एक डॉलर के आसपास इजीली हमें देखने को मिलेगा अगेन आने वाले कुछ दिनों के अंदर, एज ए मतलब कि शॉर्ट टर्म के अंदर भी देखने को मिल सकता है। डोज कॉइन की बात करें जीरो पॉइंट जीरो सिक्सटी वन, काफ़ी टाइम से इलोन का ट्वीट भी नहीं आया है, तो डोज कॉइन में भी बेटर कि इसको आप इन्वेस्ट कर सकते हैं पार्ट में। एडीए भी है, डिस्काउंट में है, और सोलाना देखें 19-20 में ट्रेड कर रहा है।
बाकी आप देख सकते हैं ऑल्ट कॉइन काफ़ी डाउन है। लाइट कॉइन देखिए सिक्सटी फाइव डॉलर, मतलब कि सौ डॉलर के आसपास काफ़ी ट्रेड किया, फिर ड्रॉप आया और अभी सिक्सटी फाइव के आसपास मिल रहा है, जो कि लाइट कॉइन में सौ डॉलर के आसपास तो एवरेज ट्रेड कर लेता है। थोड़ा सा मार्केट ठीक होगा और ये सौ के आसपास ट्रेड करने वालों में से है। तो ये सभी ओल्ड का अपडेट है। अभी उतना बड़ा मोमेंट आने की पॉसिबिलिटी मार्केट में नहीं दिख रही है, क्योंकि अभी बिटकॉइन में ही उतना ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है, तो दूसरे ओल्ड की तो हम बात नहीं कर सकते हैं। कोई ओल्ड कॉइन ऐसे चलेंगे तो उसमें धीरे धीरे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं।
लास्ट में एक एक्सचेंज Bitmart एक्सचेंज, जैसे कि यहाँ पर हम ओनली फॉर इवेंट के लिए काम करते हैं, क्योंकि एक्सचेंज सभी के सभी रिस्की है, बड़े बड़े एक्सचेंज का यूज़ करना चाहिए, बट एक ऐसा लूट मैं पढ़ता रहता हूँ और हर एक वीडियो के अंदर कुछ दिखाता रहता हूँ। Bitmart के अंदर इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करूंगा और ऊपर जो पेज चल रहा है, जैसे रजिस्टर वगैरह हो जाता है, लॉगिन हो जाता है, फिर ऊपर जो पेज चल रहा है उसमें से एक पेज आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है एयर ड्रॉप रिवार्ड, वो भी ट्रेड टीआरबी और आइसोलेटेड जो मार्जिन है उसके अंदर एक एयर ड्रॉप ये लोग करने वाले हैं। मतलब कि हमें अभी से पार्टिसिपेट करना होगा। पार्टिसिपेट कैसे करना है उसके ऊपर क्लिक मारना है। जैसे क्लिक किया, जो फ्यूचर्स ट्रेडिंग करते हैं उसके लिए बाकी लोग इसे छोड़ सकते हैं, बाकी यहाँ पर कोई फायदा नहीं है। क्लिक मारा और यहाँ पर एक वॉल्यूम लाने की बात है। यहाँ पर ट्रेडिंग, लंबा ट्रेड या कोई ऐसी चीज़ नहीं है। एक ट्रेड यहाँ पर आपको प्लेस करना है 200 यूएसडीटी से। आपको यहाँ पर, यहाँ पर ये लिखा गया है कि अप टू 80 यूएसडीटी का एयर ड्रॉप रिवार्ड है वो रिसीव होगा। अब यहाँ पर दो से तीन दिन की यहाँ पर बात है, दो दिन तेईस घंटा, मतलब कि तीन दिन के अंदर एक ट्रेड करना है और टीआरबी का जो आइसोलेटेड मार्जिन है वही पेयर के अंदर ट्रेडिंग करना है। बाकी सभी के सभी यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन लिखा गया है, रिस्क वार्निंग भी यहाँ पर दिया गया है, सभी चीज़ें यहाँ पर पढ़ लेना। और मेरे हिसाब से अगर आप ट्रेड मार भी रहे हो टीआरबी के अंदर max two X, two X से ज़्यादा मत मारना, ओपन करके क्लोज मार देना, आपका फंड आपके पास ही रहेगा, बट दो सौ डॉलर का एक ट्रेड बन जाएगा और आपको एयर ड्रॉप मिलेगा। एक इसको हम लूट बोल सकते हैं कि एक लूट है। और भी कुछ चीज़ें आएगी मैं शेयर करूंगा, फिलहाल आप रजिस्टर करें। Bitmart का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है।